हेलो बच्चों, welcome to Dream Classes. आज आपका मैथ का सेकेंड लाइव टेस्ट शुरू होने वाला है। आप लोग जल्दी से इस लाइव सेशन को ज्वाइन करना ना भूलेंगे, क्योंकि अब हमारे एग्जामिनेशन में बहुत ही कम अवधि बची हुई है। तो चलिए आज की लाइव सेशन की शुरुआत की जाए। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न तो काफ़ी वीवीआई प्रश्न है और आज के सेशन में आपको टिप्स भी बताने वाला हूँ, ठीक है। चूँकि हमारा ये दूसरा लाइव टेस्ट है METHEMATICS में, तो ये काफ़ी बेहतरीन प्रश्नों का ये संग्रह है बच्चों, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है माइनस वन से one modulus of x d x का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो जल्दी से इस प्रश्न का आंसर कर डालो, चूँकि METHEMATICS का लाइव टेस्ट है तो इसमें थोड़ा सा समय देना पड़ेगा, ठीक है। आप लोग इसका आंसर करो, मैं देखता हूँ, ठीक है। धीरे धीरे मैं देख रहा हूँ कि बच्चे इस सेशन में जुड़ भी चुके हैं और जुड़ना स्टार्ट भी हो गए हैं। चलिए बच्चों, इस प्रश्न का आंसर मैं अपने तरीका से देने वाला हूँ, ठीक है। तो यह हमारा फंक्शन जो है ना मॉडुलस है, ठीक है। तो हमारा ये फंक्शन मॉडुलस है, तो ये मॉडुलस की आकृति जो होती है बिल्कुल भी आकृति होती है, ठीक है। जरा देख लो, ये भी आकृति होती है बच्चों, ठीक है। और ये हमारा यहाँ माइनस वन है और यहाँ हमारा प्लस वन है। इस प्रकार से ये दो प्रकार का ट्रायंगल बनाएगा। तो यहाँ पे आप क्या करो ना, ये जो है हमारा छायांकित भाग जो है ये ट्रायंगल को बताएगा, यानी कि ज़ीरो और ये वन है। तो यहाँ एक ट्रायंगल का एरिया कर दो, ये हो जाएगा two into area of triangle, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू इंटू हो जाएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है हाफ गुने आधार गुने ऊंचाई, ठीक है। हाफ गुने आधार गुने ऊंचाई, यानी कि दो दो कट गया, यानी इसका आंसर एक वर्ग इकाई होना चाहिए बच्चों, ठीक है। इसका आंसर जो है एक वर्ग इकाई होनी चाहिए। इस प्रश्न का आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी ना करेक्ट आंसर होगा। आप मिलान करो कि पहला प्रश्न का जो आंसर है ऑप्शन नंबर बी ना करेक्ट और सटीक आंसर है, ठीक है। और ये देखिए दूसरा नंबर प्रश्न, तो बच्चों ये काफी शानदार प्रश्न है। कहता है आई जे के का, ठीक है, मान क्या होगा। इसे जो है ना, इसका मतलब देखिए क्या होता है, इसका मतलब होता है I dot J cross K। इसका मतलब होता है बच्चों I dot J cross K, इसका मतलब यही होता है I dot J cross C K। तो आप इस तरह से आप निकाल सकते हो। यदि यहाँ पे आई ले लो और यहाँ पे जे ले लो और यहाँ पे आप के ले लो, और यदि क्रॉस प्रोडक्ट निकालोगे जे क्रॉस के आई होता है। जे क्रॉस यदि के निकाला जाए कि जे क्रॉस जो के जो होता है बच्चों ये हमारा आई होता है, ठीक है। इसका मतलब यह हो गया कि हमने इसका वैल्यू जो लिखा था अभी जस्ट कि I dot J cross K, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा I dot I, यानी I dot I का जो वैल्यू होता है बच्चों एक होता है, इसलिए इस प्रश्न का आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए ना बिल्कुल करेक्ट आंसर है। <clears throat> दूसरा नंबर प्रश्न का आंसर जो है बच्चों ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर ए होगा, ठीक है। और ये तीसरा नंबर प्रश्न तो ये बच्चों काफ़ी बेहतरीन प्रश्नों में से एक है, ठीक है, कि वाई अक्ष की दिक् कोज्याएँ क्या होती है। तो इस प्रश्न का आंसर बताने के पहले मैं ज़रा बता दूं कि ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और ये हमारा जेड एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस का डायरेक्शन रेशियो जो होता है वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, और ये वाई एक्सिस का direction cosine, sorry direction cosine जो होता है ज़ीरो वन ज़ीरो, और हमारा जेड एक्सिस का जो डायरेक्शन कोसाइन होता है ज़ीरो ज़ीरो और ये वन होता है। इसे आप नोट कर लें अपने कॉपी में, ठीक है, कि किसका डायरेक्शन रेशियो क्या क्या होता है। तो यहाँ हमें पूछ रहा था बाई एक्स की दिक् कोज्याएँ क्या होगी, ये हो जाएगा zero one zero, option number C बच्चों बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये देखिए ये तो आ ही गया जो मैं बता रहा था सबकी एक्स अक्ष की दिक् कोज्याएँ क्या होगी, तो आंख मूंद के इसमें टिक कर दो कि ऑप्शन नंबर बी ना बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि एक्स अक्ष की दिक् कोज्याएँ जो होती है वन ज़ीरो ज़ीरो होती है। देखिए बच्चों ये प्रश्न काफ़ी, मैं इस प्रश्न से काफ़ी खुश हूँ कि इस तरह का क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन में बार बार पूछा जाता है कि वाई जेड तल का समीकरण क्या होगा, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ट्रिक बता देता हूँ, जैसे ही बता रहा था यह हमारा, ये हमारा इस तरह से जो है ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये हमारा जो है आपका जेड एक्सिस है, ठीक है। तो कोई भी दो तल का पूछे, यहाँ हमें पूछ रहा है वाई जेड इस तल का, वाई जेड तल का इक्वेशन क्या होगा, तो क्या गायब है एक्स वाई जेड में, तो जेड गायब है, एक्स गायब है, इसका मतलब एक्स बराबर जीरो, ठीक है, एक्स बराबर जीरो, ऑप्शन नंबर डी जो है ना करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यदि सपोज that कोई पूछ दे बच्चों, जरा इसको अपने कॉपी पर नोट कर लें कि ये हमारा, यदि कोई पूछ दे कि यहाँ पर एक्स है और ये वाई है और ये जेड है, ठीक है, तो कह दे एक्स जेड प्लेन का इक्वेशन क्या होगा, तो क्या इसमें नदारत है, तो हमारा ये एक्स जेड है तो वाई यानी वाई बराबर जीरो हो जाएगा। कोई पूछेगा X Y plane, X X Z का तो हो ही गया, कोई पूछेगा एक्स वाई प्लेन का हमारा इक्वेशन क्या होगा, ये एक्स वाई प्लेन का, तो यहाँ पर एक्स वाई प्लेन का बच्चों ना क्या गायब है, तो जेड, तो यानी जेड बराबर जीरो होगा, ठीक है। यानी कि हमारा पांचवा नंबर प्रश्न है वाई जेड, तो एक्स वाई जेड में क्या मौजूद है, तो वाई जेड क्या नहीं है इसमें, तो एक्स यानी कहने का एक्स बराबर जीरो जो है ना इसका बिल्कुल सटीक आंसर है, ठीक है।
छठा नंबर प्रश्न क्या कहता है? कहता है किसी घटना की प्रायिकता तीन बट्टा सात है तो उसके प्रतिकूल संयोगानुपात क्या होगा? तो सबसे बड़ी चीज़ है क्या, घटना होने की प्रायिकता तीन बटा सेवन है और नहीं होने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, वन माइनस तीन बटा सेवन, यानी कि हो जाएगा ये चार बटा कितना हो जाएगा सात। और उसका यदि हम रेशियो निकालें तो उसका प्रतिकूल संयोग संयोगानुपात कहता है निकालने के लिए हमें, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा ना, दोनों का यदि रेशियो निकाला जाए, ठीक है, दोनों का रेशियो होने का, नहीं होने का और होने का, तो ये चार बटा सात और गुने जो हो जाएगा सात बटा तीन, ठीक है, सात सात कट गया यानी चार बटा तीन, फोर इस टू थ्री जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यानी सिक्स नंबर प्रश्न का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, मिलान कर लेंगे। और ये प्रश्न तो बच्चों बार बार पूछा गया प्रश्न है कि ए इंटरसेक्शन बी की प्रायिकता शून्य है, यदि ए और बी कैसी घटनाएं हैं, स्वतंत्र है कि परस्पर अपवर्जी है कि परतंत्र है, और डी है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है ना कि कहीं भी आपका यदि number of A intersection B आपका शून्य है, number of A intersection B शून्य है, तो वह हमारा ना ये अपवर्जी घटना होगा बच्चों, ठीक है। जल्दी से नोट कर डालें अपने कॉपी पर, यदि एक इंटरसेक्शन बी की प्रायिकता शून्य है तो वह घटनाएँ जो होती है आपका अपवर्जी होती है, ठीक है। आठवां नंबर प्रश्न, ये तो बिल्कुल आसान प्रश्न बच्चों की ई की प्रायिकता क्या होगी, तो नंबर ऑफ ई बटा number of sample space, number of E बटा नंबर ऑफ सैंपल स्पेस, नहीं ऑप्शन नंबर ए ना बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आठवां प्रश्न का आंसर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नौवां नंबर प्रश्न देखिए क्या है, नौवां नंबर प्रश्न के क्या है, तल seven x plus four y minus two x plus five बराबर जीरो में अभिलंब का दिक अनुपात कहता है। जैसे मान लिया जाए यह हमारा, देखिए ये हमारा कोई तल है, ठीक है, ये हमारा कोई प्लेन है और इस पे ये नॉर्मल है, इस पे हमारा ये नॉर्मल है, नॉर्मल वेक्टर है, तो इसी का हमको कहता है दिक अनुपात निकालना है, कुछ नहीं करना है बच्चों। यहाँ एक्स का गुणांक सात है तो पहला ए बराबर तो हो जाएगा सात, ठीक है, डायरेक्शन रेशियो, और यहाँ वाई का गुणांक चार है तो बी बराबर हो जाएगा चार, और यहाँ ठीक है, और यहाँ पे हमारा सी एक्स और यहाँ पर जेड है, सॉरी यहाँ पे जेड होना चाहिए था, ठीक है, यहाँ पे जेड का गुणांक माइनस दो है, यानी कि सी बराबर जो हो जाएगा माइनस दो, तो सात चार और माइनस दो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी ना बिल्कुल करेक्ट और सटीक आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये प्रश्न का आंसर देखते हैं बच्चों कि A cross B cross C, A cross B cross C का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो A cross B cross C का वैल्यू क्या होगा यही हमको बतानी है। दसवां नंबर प्रश्न है बच्चों, ठीक है। तो जरा देखते हैं कि क्या होना चाहिए कि ये दसवां नंबर प्रश्न का हमारा आंसर क्या होना चाहिए, ए क्रॉस बी, ठीक है, B cross A cross A, ठीक है। मेरे हिसाब से थोड़ा सा कैलकुलेशन करने में समय लगेगा, चलिए मैं इसका आंसर ही बताता हूँ कि ऑप्शन नंबर डी ना करेक्ट आंसर होगा। ग्यारहवां नंबर प्रश्न जो है बच्चों कहता है कॉस एक्स डिग्री का समाकलन एक्स के सापेक्ष क्या होगा। यहाँ हमारा एक्स ना बच्चों थोड़ा सा हिंट करता हूँ, ये रेडियन में है, एक्स जो होता है हमारा ये रेडियन में होता है, तो सबसे पहले डिग्री को रेडियन बदल दो, ठीक है। यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस, ये हो जाएगा 180 डिग्री बराबर जो है ना पाई रेडियन होता है। थोड़ा सा इसको चेंजिंग कर ले कि 180 डिग्री बराबर जो होता है ना हमारा पाई रेडियन होता है, ठीक है। तो पाई बटा 180 से गुना कर दो इसको, यानी कि हमारा ये समाकलन हो जाएगा कॉस पाई एक्स बटा एक सौ अस्सी, कॉस एक सौ पाई एक्स बटा एक सौ अस्सी का समाकलन एक्स के सापेक्ष निकालनी है। तो यहाँ पर कॉस एक्स का तो सबसे पहले साइन, साइन में बदल जाएगा और 180 बटा पाई, तो 180 बटा पाई कहाँ ऑप्शन मिल रहा है, सी में आ रहा है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ये बारहवां नंबर प्रश्न बच्चों, ये भी काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है, ठीक है। इसे कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा मैं हिंट करता हूँ कि आप इससे रूट एक्स कॉमन कर लो, ये हो जाएगा वन प्लस रूट एक्स, ये है जो हमारा वन प्लस रूट एक्स और ये हमारा डी एक्स है, और इसे टी पुट कर डालो, वन प्लस रूट एक्स को पी टी पुट कर डालो, ठीक है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो है हमारा आंसर जो हो जाएगा two log of one plus root x plus c होगा जी, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर बी ना करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आप मिलान करके देख लेना। तेरहवां नंबर प्रश्न देखिए क्या कहता है कि रैखिक अवकलन समीकरण d y d x plus p y बराबर क्यू का समाकलन गुणांक है, ठीक है। इंटीग्रेशन फैक्टर जो होता है ना बच्चों, ये e to the power p d x होता है, ठीक है। तो ये जो इसका मतलब क्या है, यहाँ ऑप्शन थोड़ा सा सही लिखा हुआ है, e to the power integration of, तो वो हमारा ऑप्शन नंबर डी ना बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
चलिए बच्चों देखते हैं कि चौदहवा नंबर प्रश्न क्या है। कहता है चौदहवा नंबर प्रश्न में कि अवकलन समीकरण डी वाई डी एक्स का होल स्क्वायर प्लस वाई बराबर एक्स की कोटि क्या होगी। ऑर्डर पूछ रहा है तो हाईएस्ट डेरिवेटिव जज कर लो। हाईएस्ट डेरिवेटिव वन है, ये फर्स्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव है, इसलिए इसका ऑर्डर जो होगा वन होगा, यानी ऑप्शन नंबर वन जो है करेक्ट आंसर होगा। पंद्रहवा नंबर प्रश्न का देखते हैं बच्चों क्या आंसर होना चाहिए। कहता है अवकलन एक्स प्लस फोर और d x minus d y बराबर d x plus d y, ठीक है। तो इसका हल क्या होगा यही आप लोग को बतानी है। तो इस प्रश्न का आंसर जो है थोड़ा सा कैलकुलेशन करने में समय लगेगा बच्चों, मैं इसका ऑप्शन ही बता देता हूँ, आप लोग मिलान कर लेना कि पंद्रह का बी नंबर जो है ना बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये सोलहवां नंबर प्रश्न तो ये बच्चों बेहतरीन प्रश्नों में से एक है। कहता है d y d x plus y बटा एक्स बराबर वाई बटा वाई स्क्वायर बटा एक्स स्क्वायर समाकलन गुणांक क्या होगा। इसका कंपेयर जो है ना इस प्रकार से कर लो, डी वाई डी एक्स आप plus p y is equal to की, और यहाँ आप I F बराबर जो है आप e to the power p into d x पर निकाल लो। तो यहाँ पर क्या है ना पी जो होगा ना वन बटा एक्स होगा, यानी कि आई इंटीग्रेशन फैक्टर जो होगा ई टू द पावर ये हो जाएगा वन बटा एक्स डी एक्स और ये हो जाएगा e to the power log x और बेस ई, इसका मतलब इसका आंसर जो होगा एक्स होगा, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर बी ने बच्चों करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए सत्रहवां नंबर प्रश्न देखते हैं क्या है। तो सत्रहवां नंबर प्रश्न सिंपल प्रश्न है, एक्स डी एक्स का समाकलन एक्स के सापेक्ष निकालना है, जीरो से वन है, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू और ये हो जाएगा फ्रॉम जीरो से वन, अपर लिमिट का मान बैठा दीजिए तो एक बटा दो माइनस जीरो, यानी ऑप्शन नंबर डी ना करेक्ट आंसर होगा। अठारहवां नंबर प्रश्न देखिए क्या है, ये भी प्रश्न एग्जामिनेशन में बारह पूछा गया है कि बाई बराबर सेक इनवर्स और एक्स प्लस वन बटा x minus one plus sine inverse x minus one बटा एक्स प्लस वन हो तो d y by d x का मान क्या होगा। तो यहाँ d y by d x, ठीक है, इसका मतलब क्या है ना सेक इनवर्स को आप कॉस इनवर्स बदल दो तो बाई बराबर जो है यह हमारा कॉस इनवर्स कैपिटल एक्स और प्लस ये हो जाएगा साइन इनवर्स कैपिटल एक्स, यानी इसका वैल्यू हो जाएगा यदि एक्स इसको मान लिया जाए, एक्स इसको मान लिया जाए, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा पाई बाई टू, इसका मतलब ये हो जाएगा बाई बराबर पाई बाई टू और इसका अवकलन d y by d x निकालेंगे तो पाई बाई टू का अवकलन जीरो हो जाएगा, नहीं ऑप्शन नंबर बी ना बिल्कुल करेक्ट, ए सॉरी एक करेक्ट आंसर होगा।
ये उन्नीसवां नंबर प्रश्न है बच्चों, उन्नीसवां नंबर प्रश्न तो आपका ये फॉर्मूला ही दे दिया है कि x to the power x का समाकलन एक्स के सापेक्ष क्या होगा, एक घात जोड़ दीजिए उतने से भाग दे दीजिए, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। जल्दी से मिलान कर लो। बीसवां नंबर प्रश्न क्या है, कहता है कि चार तीन सात और एक माइनस एक माइनस पाँच के बीच की दूरी निकालें। आप इस डिस्टेंस फार्मूला का रूल फॉलो करो, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा जेड टू और माइनस जेड वन का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट करके निकाल दो कि बीसवां नंबर प्रश्न का आंसर जो है बच्चों, ठीक है, कि सी करेक्ट आंसर होगा। ये इक्कीसवां नंबर प्रश्न तो ये काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है, ये भी कहता है वन बटा एक्स का समाकलन एक्स के सापेक्ष क्या होगा, टू फोर, यानी यहाँ पे हो जाएगा लॉग फोर और minus log two, log four minus log two, ठीक है, ये हो जाएगा लॉग, ये हो जाएगा फोर बाई टू यानी लॉग टू, यानी ऑप्शन नंबर ए ना करेक्ट आंसर है। चलिए बाईसवां नंबर प्रश्न, ये प्रश्न बार बार पूछा गया प्रश्न है कि अवकलन समीकरण one plus d y d x का होल स्क्वायर और d two y d x two की कोटि और घात बताएं। तो हाईएस्ट ऑर्डर है सेकेंड और इस पे पावर वन है, टू वन इसका आंसर होगा, टू वन टू वन यानी ऑर्डर टू, ऑर्डर जो होगा, ऑर्डर जो होगा टू और डिग्री जो होगा वन, डिग्री जो होगा ये वन होगा। इसका मतलब बच्चों इस प्रश्न का आंसर जो है ना आपका इनमें से कोई नहीं जाएगा। तेईसवां नंबर प्रश्न क्या है, ये भी प्रश्न काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है, ठीक है। One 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 A B C B plus C C plus A और ए प्लस बी, इसको आप इस कॉलम में आप ऐड कर लो, ठीक है, तो A plus B plus C आ जाएगा और A plus B plus C common कर लो, जहाँ दो पंक्ति या दो स्तंभ एक समान हो तो बी जीरो होता है, आंसर बी करेक्ट आंसर है। चौबीसवां नंबर प्रश्न कहता है यदि ए कोई वर्ग आव्यूह हो तो ए प्लस ए का ट्रांसपोज कैसा होगा, ये बिल्कुल बच्चों ना सममित आव्यूह होगा, सिमेट्रिक होगा, नहीं ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। जल्दी से मिलान करो इस प्रश्न का आंसर। पच्चीसवां नंबर प्रश्न क्या है, कहता है माना कि एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह है इसका क्रम टू बाई टू है तो एडजॉइंट ऑफ ए का मॉडुलस क्या होगा, एडजॉइंट ऑफ ए का मॉडुलस क्या होगा। ये भी प्रश्न काफ़ी बेहतरीन प्रश्नों में से एक है बच्चों और इसका ऑप्शन नंबर ना ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जल्दी से मिलान कर लो। छब्बीसवां नंबर प्रश्न क्या है, कहता है वन टू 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 हो तो टू ए का मॉडुलस क्या होगा, पहले टू से मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा टू फोर, ये हो जाएगा एट और फोर, और इसका मॉडुलस निकाल दो नहीं आठ माइनस बत्तीस, आठ माइनस बत्तीस यानी माइनस चौबीस, माइनस चौबीस का मतलब क्या है, ये हो जाएगा दो और माइनस आठ माइनस छः यानी चार गुने मॉडुलस ऑफ ए, यानी ऑप्शन नंबर बी ना करेक्ट आंसर होगा।
ये प्रश्न बच्चों सत्ताईसवां नंबर प्रश्न भी है ना, ये भी काफ़ी बेहतरीन प्रश्नों में से एक है कि ए बराबर वन जीरो टू वन हो तो a to the power one का a to the power n का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप कुछ नहीं, एन बराबर एक रख के देख लो, जहाँ ये ऑप्शन करेक्ट मिलेगा वो आंसर सही होगा। वन जीरो टू वन, अरे ये और सी तो बिल्कुल एक ही प्रकार का आंसर इसका है, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन बच्चों आप लोग ना इसका ऑप्शन ए या सी दोनों कर सकते हो, लिखने में प्रिंट हो गया है, ठीक है, ए और सी दोनों कर सकते हो इस प्रश्न का आंसर। अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न देखिए क्या कहता है कि आपका यदि y बराबर एक्स टेन वाई हो तब डी बाई डी एक्स क्या होगा। कुछ नहीं करना है, यहाँ पे डी बाई दोनों तरफ आप d by d x कर दो, ठीक है, और यहाँ से d by d x count कर लो तो अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न को बच्चों ऑप्शन नंबर सी ना करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उनतीसवां नंबर प्रश्न तो बच्चों ये तो आप बता ही सकते हो, ठीक है, इसका आंसर क्या होना, डी बाई डी एक्स क्या होना चाहिए, बाई बराबर यहाँ पे है हाफ लॉग एक्स, यहाँ पर है बाई बराबर हाफ लॉग एक्स है ना, तो यहाँ पे ये हो जाएगा डी बाई डी एक्स बराबर वन बाई टू एक्स, option number D correct answer होगा, ठीक है। चलिए तीसवां नंबर प्रश्न क्या है, कहता है कि साइन एक्स का लॉग एक्स के सापेक्ष अवकलन क्या हो जाएगा, d sine x by d log x, ठीक है। इसको साइन एक्स का डी सी हो जाएगा कॉस एक्स और इसका हो जाएगा वन बटा एक्स, यानी वो एक्स कॉस एक्स आएगा, ऑप्शन नंबर सी ने बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो बच्चों हमारा इस प्रकार से ये हमारा आज का ये लाइव सेशन था, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले लाइव OBJECTIVE टेस्ट में। Best of luck.